तो बिल पढ़ के आने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है ये गेस वर्क है, ये चिकन सिक पॉकेट होगा। सिक या सिग, सिग या सिक, ज़रा बता देना, मुझे थोड़ा कंफ्यूजन है। इसको हम लोग कर लेंगे टेस्ट। ओह ये गर्म होता ना, बहुत सही चीज़ थी। इसके भी काफ़ी सारे लेयर्स है, जैसे आपको दिख ही रहा है। अंदर ग्रीन माल मसाला जो भी है काफ़ी सही टेस्ट कर रहा है। ये तो कुछ नहीं, मैं दूसरा पॉकेट खोलता हूँ, रुको, खोलूँगा तो गिर जाएगा। पूरा जो चीज़ है, बटर का जो टेस्ट है हल्का हल्का, जो ऊपर ब्लैक तिल डाले है उसका टेस्ट आता है, जो ब्रेड का टेस्ट है, जो एक दूसरे को सही परफेक्ट एकदम कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं ना, इतना ओवरऑल टेस्ट काफ़ी बढ़िया है। नाम मुझे पता नहीं है, याद नहीं है, समझ में नहीं आ रहा, बट जहाँ तक मुझे लग रहा है ये होगा चिकन सीख पॉकेट। अपने पास अभी 3 पॉकेट्स बचे, 2 रोल्स बचे, उसके बाद में आता है डेजर्ट। ओह वाओ, इसमें कौन दिख रहा है? इसके फर्स्ट बाइट से ही मुझे समझ गया ये चीज़ क्या है। ये है स्पिनच एंड कॉर्न, ऐसे ही कुछ नाम था इसका, creamy spinach and corn pocket. थोड़ा कड़वा टेस्ट आ गया स्पिनच का। आप अगर देख पाओ, पूरा का पूरा पॉकेट स्पिनच और कॉर्न से भरा हुआ है। मैं फर्स्ट टाइम ऐसे बोलना चाहूँगा यार, पालक इतना सुंदर लग रहा है। ठीक है, एक सेकेंड इसको फटाक से टेस्ट कर लेंगे। स्मेल काफ़ी सही आ रहा है और लुक भी काफ़ी सही है इसका। मुझे लगा नहीं था कि मैं इस तरीके से पालक खाऊंगा। ओ, उसमें रेड चिल्ली भी है। इतनी बड़ी क्यों डाली, बदला ले रहे क्या? और काफ़ी स्पाइसी है। ओके, चिली को छोड़ दो, पालक और कॉर्न का जो टेस्ट है काफ़ी सही आ रहा है। पालक वैसे मुझे पसंद नहीं है, ये देखने के बाद मॉम मुझे ज़रूर बोलेगी बेटा घर का तो नहीं जाता तेरा पालक, बाहर का तो बराबर खा लेगा। चिली हटा के हम लोग टेस्ट करेंगे वापस से। काफ़ी सही टेस्ट है यार, पालक और क्रीमी पालक और कॉर्न का जो कॉम्बिनेशन है, मुझे लगा नहीं था कि मैं ये बोलूँगा, बट ये बहुत सही चीज़ है।
मुर्गे से तो कम, बट काफ़ी ज़्यादा सही चीज़ है। इसे भी रख देंगे साइड में। फ़िलहाल अपने पास बहुत चीज़ हो गई और मैं ऑलमोस्ट फुल होने आ गया हूँ। जब छोटा छोटा बाइट्स लेते हैं अपने को समझ में नहीं आता अपन कितना खा लेते हैं। इसमें तो एग दिख रहा है। मेरे पास अभी बचा है चिकन सैंडविच और एक चिकन समथिंग समथिंग क्रोसॉन। सो मुझे तो लग रहा है ये चिकन सैंडविच ही होगा। इसमें ओके मैं खोल के नहीं दिखा सकता यार। ये ब्रेड को है ना पूरे चारों तरफ से इन्होंने नट से नहला दिया है। इसी का पैसा जाता है लगता है। क्या क्या ये सीड्स नट्स। लुक जो आ रहा है वो काफ़ी सही आ रहा है, स्मेल भी अच्छा सा आ रहा है। स्मेल सॉरी फ्रेगनेंस, स्मेल माफ़ करना, फ्रेगनेंस। ओए होए, पूरा अंडे से भरा हुआ चीज़ है यार। तो बेसिकली एक चीज़ है, ब्रेड है, नीचे सॉस है। सॉस में कुछ खास टेस्ट नहीं है, ना स्पाइसी है ना कुछ, पता नहीं क्यों डाली है। और एग है, एग के अंदर चिलीज है तो बीच बीच में, और I guess tomato भी है। टोमेटो चिलीज ये सब मिक्स करके शायद से डाला हुआ है। और काफ़ी बड़ी लेयर है एग की, और दो ब्रेड्स के बीच में कुछ नहीं है। जो पूरा वाइट वाइट जो एरिया है इतना बड़ा, वो पूरा का पूरा एग है। सो अगर आपको सटल सा टेस्ट चाहिए, हवाइन के लिए बोला था कि एकदम सटल सा टेस्ट, अपना खुद का टेस्ट ऐसा कुछ नहीं है, चटनी के साथ डालना है खा के, तो काफ़ी सही ऑप्शन है नॉनवेज के साइड पे। अगर ब्रेकफास्ट पे खा रहे हो आप तो काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। ये काफ़ी ज़्यादा सटल हो गया, मीठा मीठा मुझे पसंद नहीं आ रहा है क्योंकि मेरे इधर प्लेट में पूरा मीठा ही भरा है। तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, जानबूझ के इन दोनों को रखा हूँ साइड पे क्योंकि ऑब्वियसली वो लोग थोड़ा सा तो भी चटपटा या स्पाइसी होगा ही। तो अपने पास आया अभी लास्ट पॉकेट। ये तो मुझे पर्स लग रही है, ठीक है, दिखने में तो इतना टेम्पटिंग है, सारे ही चीज़ टेम्पटिंग है वैसे, हवाइन बाकी सारे, हाँ दिखने में काफ़ी सही है। अभी इसको खोल के देखेंगे। इसको मैंने कर दिया था ओपन इंस्टाग्राम के फ़ोटो के लिए, तो उसके लिए सॉरी, बट इसका लुक अंदर से तो बहुत ज़्यादा प्यारा है यार। एक सेकंड आपको दिखा देता हूँ मैं, अंदर जो आ रहा है ना, लुक के वजह से इसका टेस्ट मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने का चांसेस लग रहा है। मैं फाड़ लेता हूँ, झूठा क्यों करेगा।
This is something like keema pav. Keema pav थोड़ा स्पाइसी होता है, बट मुझे एक डाउट है यार, सब चीज़ मीठी मीठी से क्यों रहती है? कॉफ़ी के साथ मैंने तो आज तक इतना मीठा चीज़ कभी नहीं खाया है या कुछ भी है। ओवरऑल इसलिए शायद से मुझे पनीर टिक्का पसंद आता है, क्योंकि पनीर टिक्का में खुद का कुछ टेस्ट होता है, स्पाइसी रहता है, ये भी है उसमें भी। तो ओवरऑल तो टेस्ट काफ़ी बढ़िया है, किसी का ना किसी को पसंद आएगा ही, क्योंकि बहुत सही टेक्सचर भी है, काफ़ी सही टेस्ट है, काफ़ी सही मीट है अंदर का। बट मुझे थोड़ा सा स्पाइसी चाहिए था, so let's try it with green chutney. <clears throat> काफ़ी देर से सेट हो रही है यहाँ पे। मुझे जो मन था ना, जो लुक आ रहा है वो ऐसा आ रहा है कि ये जो चीज़ है वो काफ़ी चटपटी है, तो उसके वजह से थोड़ा सा डिसअपॉइंट हो गया था। बट ग्रीन चटनी जो साथ में दी उसके लिए thank you, उसको काफ़ी से कॉम्प्लीमेंट कर रही है, काफ़ी बढ़िया चीज़ है। विदाउट ग्रीन चटनी अगर मुझे चीज़ पूछा कि इसमें से क्या क्या खा सकता है इसमें से और पनीर टिक्का से, तो मैं पनीर टिक्का बोलूँगा, उसके बाद मैं भुना हुआ मुर्ग बोलूँगा और चिकन नान वेज बोलूँगा। तो ओवरऑल जो मेन्यू है ना, अगर आपको सटल खाना पसंद है, फीका तो नहीं बोलूँगा, सटल सा जो रहता है थोड़ा सा, नॉट ज़्यादा स्पाइसी not ज़्यादा स्वीट, तो ओवरऑल मेन्यू is काफ़ी बढ़िया फॉर you. But अगर आपको चटपटा या और स्पाइसी चीज़ चाहिए तो मैं सजेस्ट करूँगा कि please take this green chutney, थोड़ा सा आपके फ्लेवर्स और ऐड हो जाएंगे, धनिया चिली वो सब के, तो आपका जो ओवरऑल डिश है वो काफ़ी सही हो जाएगा। तो अपने के पास क्या होता है, अपने पास बज रहे हैं अभी ककोरी नहीं, काकोरी कबाब रैप। काकोरी क्या होता है? और एक है मुर्ग काटी रैप। What is Kakori? ठीक है, इसे सर्व में कर देते हैं। ये दो है, इसमें से काकोरी क्या है? काकोरी क्या है मेरे को ज़रा प्लीज़ बता देना, फर्स्ट टाइम नाम सुना है यार। इन्हें भी खोल लेना चाहिए था, सॉरी। ओह, इतना पैसा दिया तो काट के तो देंगे। ये है मुर्ग काटी, thank you STARBUCKS, तो काट के दिया यार। और दूसरा भी खोलता हूँ, एक सेकंड के लिए रुको प्लीज़। जेन्युइनली बताऊँ, मैं जिस आउटलेट में गया था सीबीडी वाले, वहाँ का स्टाफ काफ़ी फ्रेंडली है यार। अब मुझे नहीं पता कि शायद से मैंने इतना सारा ले लिया उसके वजह से फ्रेंडली हो, बट काफ़ी फ्रेंडली भी है। उन्होंने काफ़ी सारे चीज़ें नए नए सजेस्ट किए कि सर ये ले लो, वो ले लो, या ये मत लेना आप, या ओके वो ही काटा, ये क्यों नहीं काटा।
ठीक है, ये है काकोरी रैप और ये है मुर्ग काठी रैप। इसको हम लोग काटेंगे, बट मेरे पास छुरी उनका वाला यूज़ करूँ या मेरा वाला यूज़ करूँ, मैं वो सोच रहा हूँ, but I will try to do with theirs, क्योंकि वो उनका देते हैं यार। इतना खाने के बाद है ना, खाना देख के ये तो कटने वाला इससे तो बिल्कुल भी नहीं। इसमें मेरी गलती है कि नहीं कट रहा है, क्योंकि उन्होंने मेरे को तो गर्म करके दिया था सारी चीज़, सारी की सारी चीज़। यार ये तो अंदर से भी पिंक है। वुमेंस डे पे दे सकते हो यार ये किसी को, काफ़ी सही लग रहा है अंदर से pink pink colour contrast, pink and green. ये फूड कलर ऐड किया है या बीटरूट, नो आइडिया, बट जो भी कंसेप्ट है, जो भी शेफ ने कंसेप्ट निकाला है पिंक कलर वाला रोटी, बहुत सही लग रहा है। आंखों के लिए तो ये ट्रीट है पूरा यार। मुझे अभी भी कंफ्यूजन है ये काकोरी क्या होता है, या मैं गलत उसको प्रोनाउंस कर रहा है या मैंने गलत पढ़ा है। दिखने में तो काफ़ी सही है, काफ़ी कलरफुल है यार ये, येलो पिंक ग्रीन काफ़ी सारे कलर्स है इसमें, बट बात आ जाती है इसके टेस्ट पे। काफ़ी सटल सा टेस्ट है इसका। अंदर जो चिकन है उसके साथ में और फीलिंग्स जो है अपार्ट फ्रॉम एग, तो जो मैंने सैंडविच खाए, पॉकेट्स खाए चिकन वाले, तो उनसे अलग है इसका टेस्ट। मतलब ऐसा नहीं, फीलिंग तो सिमिलर दिखी थी मुझे, बट थोड़ा अलग टेस्ट है। ओवरऑल दिखने में, टेस्ट में पूरा सही पैकेज है, बहुत सही पैकेज है। थोड़ा चुई हो गया जस्ट because मेरी वजह से, मेरी गलती है, मैंने ऑर्डर कहाँ पहले दे दिया था और शूट जो कर रहा हूँ बहुत टाइम डिफरेंस है इसमें, 6-7 5-6 घंटे का टाइम डिफरेंस है, तो काफ़ी ठंडा हो गया। तो ये तो हो जाए, बहुत सही है। ओवरऑल टेस्ट काफ़ी बढ़िया है। ग्रीन चटनी ऑब्वियसली येस, ये तो सही है, बट मैं जो चीज़ के लिए एक्साइटेड हूँ वो है मुर्ग काठी रैप। इसको हम लोग रैप कर लेंगे अंदर वापस, ताकि हम लोग इसको बाद में वापस खा सके। और ये जो है ना, मैं सेकंड पार्ट भी निकालता हूँ इसका, निकल, ये होता है रैप। स्मेल जो है ना, हाय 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 हाय, क्यों पता नहीं मुझे दिखने में है ना, जो लास्ट मैंने पफ जो खाया, जो मैंने बोला कि ये पर्स जैसे लग रहा है, उसके जैसे ही लग रहा है। होपफुली उसका टेस्ट और इसका टेस्ट में थोड़ा फ़र्क हो या काफ़ी ज़्यादा फ़र्क होना चाहिए प्लीज़।
हल्का सा टेस्ट में काफ़ी फ़र्क है पफ और इसमें अगर मैंने कंपेयर किया, मुर्ग काठी रोल is way better, बहुत ज़्यादा सही है ये, स्पाइसी भी है। अच्छा हुआ मैंने ये लास्ट में खाया, मेरे मुंह में जो टेस्ट बनी थी ना मीठी मीठी सी सटल सी एकदम, इसने ब्रेक कर दिया। ये बहुत सही चीज़ है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ गई है। एक सेकेंड प्लीज़। इतना सब खाने के बाद ऑलमोस्ट पेट फुल था, बट ये मैं पूरा खा सकता हूँ, बट अभी वीडियो पे नहीं खाऊंगा, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। बट ये एंड में मैं खुद अकेले खाने वाला हूँ और किसी को नहीं देने वाला। ये बहुत सही चीज़ है यार, बहुत सही चीज़ है। I am glad कि मैंने सब STARBUCKS का फुल मेन्यू किया, क्योंकि मुझे इसमें से 3 चीज़ें ऐसी मिली कि जो मैं कंटिन्यू खा सकता हूँ बाद में। उसमें से एक ये है, दूसरा वो भुना मुर्ग था, पनीर तो वैसे मैंने पहले ही बोला है। अब तो हो चुका है मेन कोर्स ख़त्म, ठीक है। अपने पास अभी सिर्फ बचता है सिर्फ और सिर्फ डेजर्ट।